हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त निशांत और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Defence Tutor में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको airforce में आए हुए कुछ previous year के क्वेश्चंस को बताएंगे। आज का वीडियो हमारा permutation and combinations का होगा। यह permutation and combinations का पार्ट वन है। इसके बैक टू बैक और भी पार्ट्स आपके दिए जाएंगे, तो प्लीज़ वीडियो पे बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ अगर आप सीखते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। दोस्तों, इससे पहले बता दें आपको कि हम बहुत सारे चैप्टर जैसे आपके बाइनोमियल थ्योरम हो गए, सीक्वेंस एंड सीरीज हो गए, क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गए, सेट रिलेशन फंक्शंस हो गए, इन सभी चैप्टर्स के हमने previous year, previous year के क्वेश्चंस को डाले हैं, जो कि आप प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आपको बोलते, आपको मेरा यही कहना है आपको कि अगर किसी भी वीडियो से अगर क्वेश्चंस को आप देख रहे हैं अगर आप, तो उस क्वेश्चंस को आप खुद से एक बार सोचिए कि हम आप अगर खुद ट्राई करते, अगर आप ट्राई करते तो उसको किस तरीके से ट्राई करते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद हमारा सॉल्यूशंस को देखिए। तो चलिए हम अपने फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इसको पढ़िए और थोड़ा खुद से समझने की कोशिश कीजिए। वीडियो पॉज कीजिए और खुद से समझने की कोशिश कीजिए। वैसे तो हम आपको हैं ही समझाने के लिए। तो चलिए हम समझाते हैं आपको कि इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि find the number of five cards combination. आपको पांच कार्ड्स के कॉम्बिनेशन निकालने हैं out of deck of fifty two cards, यानी फिफ्टी टू कार्ड्स में से। If there is exactly one ace in each combination. और जो पांच आपके जो कार्ड्स निकालने हैं वो किस तरीके से निकालने हैं, वो पांचों कार्ड्स आपको इस प्रकार से निकालने हैं कि आपके हर एक कॉम्बिनेशन में एक ए सी ई होना चाहिए। ए सी ई कहने का मतलब एक का एक एक का होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए आपको बता दें कि जब भी इस टाइप के कॉम्बिनेशन को निकालने के लिए कहा जाए और यहाँ पे आपको दिया हुआ है पांच कार्ड निकालने हैं, कितने कार्ड निकालने हैं, पांच कार्ड निकालने हैं और उसमें से एक एक का होना चाहिए। तो आप सबसे पहले क्या कीजिए, सेपरेट कर लीजिए, इस पांचों कार्ड को सेपरेट कर लीजिए। तो हम इसको वन और फोर के टर्म में सेपरेट करेंगे। वन और फोर के टर्म में कहने का मतलब एक तो हमारा क्या होगा, एक ए सी ई होगा, एस कार्ड होगा, एक का होगा ए सी ई, और दूसरा क्या होगा, फोर कार्ड क्या होंगे, ऑर्डिनरी कार्ड होंगे, यानी बचे हुए बावन कार्ड्स में से जितने भी बचे हुए कार्ड्स हैं उन सभी में से। तो इससे पहले आपको बता दें कि आपको एक का कितने होते हैं, सबसे पहले पता, पता होना चाहिए आपको कि एक का कितने होते हैं, चार होते हैं, चार एक का होते हैं। आपके जो चारों जो थर्टीन थर्टीन के ग्रुप होते हैं, क्या क्या ग्रुप्स होते हैं, स्पैड होते हैं, क्लब होते हैं, डायमंड होते हैं, ठीक है, और क्या होते हैं, हार्ट होते हैं। ये सभी जो चार होते हैं सभी में एक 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 का प्रेजेंट होता है। तो इस एक का से क्या होता है, आपके चार एक का हो गए, ठीक है। तो इस चारों ए सी में से आपको क्या करना है, एक कॉम्बिनेशन लेना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे, आपको हम तरीका बता रहे हैं, तरीका को ध्यान से सुनिए। आपको इस तरीके से बनाइएगा तो आपको हर एक क्वेश्चन आपको आसानी से सॉल्व हो पाएगा। तो एक आपको बता दें कि ए सी लेने का कितना तरीके हैं, चार कार्ड्स हैं, और चारों कार्ड्स के लेने के तरीके कितने होंगे इसको हम बाद में समझेंगे। पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमें पा-, हमें हमारे पास अवेलेबल कार्ड्स कितने हैं, ठीक है। <coughs> सॉरी, और इस चारों को अगर हम अगर सब्ट्रैक्ट करते हैं किसमें से, आपको बताइए फिफ्टी टू में से, तो ये कितना हो जाएगा आपका फोर्टी एट हो जाएगा, ठीक है। तो आपके बचे हुए ऑर्डिनरी कार्ड कितने हैं, फोर्टी एट हैं बचे हुए ऑर्डिनरी कार्ड, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम करेंगे एक सेकेंड दोस्तों, चलिए अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम करने वाले हैं कि इसको अरेंजमेंट करेंगे, ठीक है। तो अरेंजमेंट करेंगे यानी combination को बनाएंगे, combination. अब देखिए हमारा combination क्या होगा, इस चार जो आपके कार्ड हैं एसी कार्ड, उसमें से एक कार्ड लेना है, तो चार में से एक लेने के लिए क्या combination होता है, फोर सी वन, ठीक है। फिर इसको क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, बचे हुए अड़तालीस कार्ड में से कितने कार्ड लेने हैं, चार कार्ड लेने हैं, तो फोर्टी एट सी फोर, यही आपका टोटल combination होगा और आपका आंसर भी यही होगा। आपको क्या करना है, सिंपली इसे सॉल्व कर लेना है और आंसर आपको पता चल जाएगा। तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं। इसको लिख सकते हैं फोर और इसको लिख सकते हैं फोर फैक्टोरियल। चलिए फोर फैक्टोरियल हम इस तरह लिखते हैं, फोर फैक्टोरियल अपॉन क्या है नीचे, फोर माइनस वन क्या होता है, थ्री फैक्टोरियल, ये कितना हो जाएगा three factorial into one factorial, ठीक है। इसको क्या लिख सकते हैं, फोर्टी एट फैक्टोरियल अपॉन क्या लिख सकते हैं, फोर्टी एट में से फोर गया तो फोर्टी फोर फैक्टोरियल, और इसको क्या लिख सकते हैं, फोर फैक्टोरियल, ठीक है। अब आपको दिखा दें कि इसको हम लिख सकते हैं फोर, ये हमारा बाहर आ जाएगा, ये फोर बाहर आ जाएगा। इसे क्या करने वाले हैं हम नेक्स्ट पेज में सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, फोर बाहर आ जाएगा और three factorial upon three factorial. चलिए नेक्स्ट नया एक मार्कर लेते हैं और फिर क्या आपका, सॉरी फिर क्या आपका फोर्टी एट फैक्टोरियल है, थ्री फैक्टोरियल, ये क्या हो गया इंटू फोर्टी एट फैक्टोरियल हमारा बाहर आएगा। और हम क्या करेंगे, फोर्टी फोर तक जाने के लिए हम क्या करेंगे, forty eight, forty seven, forty six, forty five, forty four. ये तो आपको आता होगा करने, फिर भी हम आपको यहाँ पे करके दिखा रहे हैं। नीचे क्या है आपका फोर्टी फोर फैक्टोरियल, ये क्या हो गया forty four factorial into four factorial, एक से ये कट गया, फोर्टी फोर से फोर्टी फोर कट गया, ठीक है। और आपका क्या है, थ्री से थ्री फैक्टोरियल कट गया। फिर क्या करेंगे हम यहाँ पे लिखेंगे four into forty eight into forty seven into forty six into forty five upon क्या हो जाएगा आपका फोर थ्री टू वन, ठीक है। समझ में आ रहा होगा आपको। और आपको क्या करना है, जब इसे आप मल्टीप्लाई कीजिएगा, जब इसे आप सॉल्व कीजिएगा मल्टीप्लिकेशन करने के बाद, तो आपका क्या आंसर आता है, seven seven eight three two zero veg, ठीक है। यानी आप seven seven eight three two zero यानी ऑप्शन सी हमारा क्या है, सही है। यानी आप इतने तरीके से क्या कर सकते हैं, पांच कार्ड्स के combination को ले सकते हैं, जिसमें कि आपका हर एक combination में एक एसी कार्ड अवश्य होगा, ठीक है। तो चलिए इस टाइप से आपको क्या करना है, क्वेश्चंस को बनाना है। आप देख रहे हैं किस वे से हम इसको परफॉर्म कर रहे हैं। हम सिंपली ये लिख के आपको हम बढ़ सकते थे, लेकिन नहीं, हम आपको सबसे पहले इस combination को बताएं। ये जो combination आपको यहाँ बताया है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके लिए इसके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये अगर निकालना, आप किसी भी आप सिचुएशन से अगर निकाल लेते हैं, किसी भी कंडीशन जो आपको दिए हुए है उस कंडीशन से आप ये निकाल लेते हैं, तो आप ये तो सिंपली आसानी से लिख ही पाइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Three boys and three girls are to be seated around a round table, यानी तीन लड़का और तीन लड़की क्या किया जा रहा है, एक राउंड टेबल पे बैठा हुआ है, ठीक है। तो चलिए राउंड टेबल बना लेते हैं, एक बार हम राउंड टेबल बना लेते हैं। ये हमारा क्या है, राउंड टेबल है, चलिए ये राउंड टेबल हो गया हमारा, इस पर क्या लड़के हैं, तीन लड़का तीन लड़की बैठा हुआ है। तो आपको क्या बताना है, आपको बताना है, आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है पहले वो पढ़ते हैं हम। अमॉन्ग देम, इन सभी में से boys X does not want any girl, any girl कहते हैं जो गर्ल यहाँ पे जी I R L, जो बॉयज एक्स होते हैं वो किसी गर्ल्स को अपने नेबर में नहीं चाहते, यानी अगल बगल में नहीं चाहते हैं। और सिमिलरली क्या कहा जा रहा है कि जो बॉयज गर्ल वाई हैं वो भी क्या करते हैं, does not want any neighbour, वो भी अपने नेबर अगल बगल में किसी बॉयज़ को नहीं कह, नहीं रहना चाहते, यानी उनके अगल बगल में कोई भी लड़की के अगल बगल में लड़के नहीं होना चाहिए। जो गर्ल वाई ऐसा चाहती है कि हमारे अगल बगल में सिर्फ लड़की हो, लड़का नहीं हो, ठीक है, does not want any boys neighbour, ठीक है, एनी बॉयज लिखा हुआ है देखिए। तो then the number of such arrangement, ऐसा कितना अरेंजमेंट होगा। तो चलिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे हम बनाते हैं, किसको बनाते हैं, एक लड़की है वाई है, और यहाँ क्या है हमारा एक लड़का है एक्स है, ठीक है। इस लड़की के बगल में, इस लड़की के बगल में हम वन मानते हैं और इसको क्या मानते हैं, टू मानते हैं, ठीक है। इसको क्या मानते हैं, थ्री मानते हैं, और इसको क्या मानते हैं, फोर मानते हैं। और आपको यहाँ बता दें कि वन वाई और टू जो हैं वो आपके क्या है, और आपके थ्री एक्स और फोर हैं वो आपके क्या हैं। तो आप बताइए क्या है, वन और वाई और टू जो हैं आपके क्या है, गर्ल्स हैं। गर्ल्स कौन से गर्ल्स, तीन गर्ल्स। देखिए यहाँ थ्री बॉयज़ दिया हुआ है और थ्री गर्ल्स दिया हुआ है, तो तीन गर्ल्स हैं। ये क्या है आपके बॉयज़ हैं, क्या है बॉयज़ हैं, वो थ्री बॉयज़ हैं, ठीक है। तो आपको क्या निकालना है यहाँ पे, आपको निकालना है कि कितने ऐसे अरेंजमेंट पॉसिबल हो सकते हैं। तो देखिए आपको इस पूरे अरेंजमेंट को आप थोड़ा सा भी अगर छेड़खानी करते हैं, यानी अगर आप चार को, एक को, तीन को, दो को अगर थोड़ा सा भी अरेंज अगर कर देते हैं आप, तो आपका पूरा कॉम्बिनेशन आपका क्या हो जाएगा, पैटर्न गड़बड़ा जाएगा। यानी आपका जो लड़का है एक्स और जो लड़की है वाई, उसके अगल बगल में कोई ना कोई लड़का लड़की बैठ जाएगी। तो जो आपको नहीं करना है, तो आपको सिंपली क्या करना है, कुछ आपको अरेंज नहीं करना है, सिर्फ आप क्या कीजिए, सिर्फ आप क्या कीजिए, ये जो आपका है, ये जो वन और टू है आपका, और यहाँ क्या है आपका बताइए, यहाँ जो आपका है थ्री और फोर, थ्री और फोर है, आप इसको सिंपली अरेंज कर दीजिए और जिसको अरेंज करने के बाद जो आंसर होगा आपका वही क्या हो जाएगा, आपका टोटल अरेंजमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो आपका अरेंजमेंट, टोटल अरेंजमेंट क्या होगा बताइए, टोटल अरेंजमेंट क्या होगा, इस वन और टू को अरेंज करने के, किसी भी दो को अरेंज करने के लिए कितने तरीके से अरेंज करते हैं, टू फैक्टोरियल से। किसी भी दो चीज़ को अरेंज करने के लिए कितने तरीके से अरेंज करते हैं, टू फैक्टोरियल से। तो क्या करना है, सिंपली आपको टू फैक्टोरियल लिख देना है। क्या लिखना है, टू फैक्टोरियल। तो टू फैक्टोरियल इंटू क्या करेंगे, इस थ्री और फोर को अरेंज करने के लिए कितने तरीका हो सकते हैं, टू फैक्टोरियल, फिर दो चीज़ है तो टू फैक्टोरियल, तो टू फैक्टोरियल का वैल्यू टू और फिर टू फैक्टोरियल का वैल्यू टू, यानी टू इंटू टू फोर, यानी क्या होगा आंसर आपका बी इसके रिगार्डिंग सही होगा। यानी आप सिर्फ चार अरेंजमेंट अरेंजमेंट कर सकते हैं। उस अरेंजमेंट में आपके जो बॉयज होंगे उनके अगल बगल में कोई गर्ल्स नहीं बैठी होगी और आपके जो लड़ गर्ल्स होंगे उनके अगल बगल में कोई बॉयज नहीं बैठा होगा, ठीक है। तो इस टाइप से क्या कर सकते हैं, इसको अरेंज आप कर सकते हैं। तो जाहिर है ये आपको समझ में आया होगा, ये हम इसको हमने एक अच्छे तरीके से आपको समझा है कि ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, find n if n minus one P three n P four one is to nine, ठीक है, इक्वल दिया हुआ है वन इज टू नाइन के। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, ये सिंपल क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आपने बहुत बनाए होंगे। तो चलिए हम क्या करने वाले हैं, एन माइनस वन जो आपके एन पी दिए हुए हैं, क्या दिए हुए हैं, n minus one P three एक सेकेंड, सॉरी मार्कर प्रॉब्लम है। चलिए हम क्या करते हैं इसको N minus one P three upon क्या करेंगे N P four equal to क्या लिखेंगे वन इस टू नाइन के, ठीक है। फिर क्या करने वाले हैं, अब हम इसको क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा अरेंज कर देंगे। क्या करेंगे, इसको थोड़ा अरेंज कर देंगे। तो N minus one P three को कैसे लिख सकते हैं हम, एन माइनस वन का फैक्टोरियल अपॉन थ्री फैक्टोरियल, और इसको क्या लिख सकते हैं इंटू एन फैक्टोरियल, ऊपर क्या हो जाएगा ये फोर फैक्टोरियल हो जाएगा। समझ रहे हैं कैसे लिखे हम, इक्वल टू क्या हो गया वन अपॉन नाइन हो जाएगा, ठीक। चलिए अब क्या करने वाले हैं, इसको हम सॉल्व करेंगे। तो एन माइनस वन फैक्टोरियल यहाँ क्या है, एन फैक्टोरियल है, तो इसको हम लिख सकते हैं एन माइनस वन फैक्टोरियल को एन माइनस वन फैक्टोरियल, और फोर को क्या लिख सकते हैं फोर इंटू में फोर इंटू थ्री फैक्टोरियल, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे, डॉट यहाँ पे होगा, इंटू इंटू में है ये सब, ये क्या हो गया थ्री फैक्टोरियल। एन फैक्टोरियल को हम क्या लिख सकते हैं N into N minus one का फैक्टोरियल, ये क्या हो गया वन अपॉन नाइन के। एक थ्री फैक्टोरियल से थ्री फैक्टोरियल कट गया, एन माइनस वन फैक्टोरियल से एन माइनस वन फैक्टोरियल कट गया, ठीक है। तो बच क्या गया बताइए, आपका बच गया क्या बच गया, कुछ लगता है कुछ प्रॉब्लम है। हाँ चलिए दोस्तों कुछ प्रॉब्लम किए हैं हम यहाँ पे, देखिए क्या प्रॉब्लम किए हैं। ये जो हम आपको लिखे हैं N minus one factorial upon three factorial, नहीं यहाँ पे थ्री फैक्टोरियल ऐसे नहीं लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है आपको, जब एन पी मान लीजिए कुछ भी है, एन पी थ्री कैसे लिखते थे, factorial N upon N minus three लिखते थे ना, तो यहीं पे यहाँ पे करना है, वही यहाँ पे हम गलती कर दिए हैं। तो चलिए हम क्या करने वाले हैं, एन माइनस वन फैक्टोरियल और N minus one minus three, यानी N minus one minus three factorial करेंगे, ये कितना हो जाएगा एन माइनस फोर फैक्टोरियल हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका N minus four factorial, N minus four का फैक्टोरियल, ठीक है। समझ में आ गया होगा आपको क्या कर रहे हैं हम, एन माइनस फोर का फैक्टोरियल हो गया। फिर यहाँ पे क्या करेंगे, एन फैक्टोरियल तो यहाँ हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, देखिए एन पी फोर है तो ऊपर तो हम एन फैक्टोरियल लिखेंगे, लेकिन नीचे क्या लिखेंगे एन माइनस फोर का फैक्टोरियल, ठीक है। तो यहाँ क्या हो जाएगा आपका, ऊपर क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा आपका एन माइनस फोर का फैक्टोरियल। तो दिख रहा होगा आपको एन माइनस फोर का फैक्टोरियल से एन माइनस फोर का फैक्टोरियल कट गया, ठीक है। और यहाँ हमें क्या मिल गया, यहाँ हमें मिल गया N minus one factorial upon N factorial equal to one is to nine. समझ में आ रहा होगा आपको। फिर क्या करने वाले हैं हम अब, अब हम क्या करने वाले हैं, एन माइनस वन फैक्टोरियल को तो जैसे है वैसे ही छोड़ देंगे, एन माइनस वन फैक्टोरियल, और नीचे वाले क्या लिख सकते हैं, N factorial into N minus one का फैक्टोरियल, एक जैसे घट जाता है ना उसमें से, तो ये क्या हो गया वन अपॉन नाइन के इक्वल हो गया, ठीक है, नाइन के इक्वल हो गया। एन माइनस वन से एन माइनस वन कट गया, और ये किसके बराबर हो गया बताइए, ये हो गया आपका वन अपॉन एन इक्वल हो गया वन अपॉन नाइन के, वन अपॉन एन इक्वल हो गया वन अपॉन नाइन के, और यहाँ से एन का वैल्यू कितना पता चल गया आपको, नाइन पता चल गया। कितना पता चल गया, नाइन पता चल गया, यानी क्या है ऑप्शन ए हमारा सही है। तो ये सब क्वेश्चंस बहुत ही आसान क्वेश्चन है, आपको सिंपली जो हम अभी गलती किए हैं, हमसे जो गलती हो गया है उस गलती को आपको नहीं दोहराना है, क्या करना है उसको ध्यान में रखना है आपको। यही बार बार गलती हो जाता है कॉम्बिनेशन लिखने के चक्कर में, क्या करते हैं सिंपली नीचे हम थ्री जैसे लिख दिए थे पहले में उस तरह कर देते हैं, लेकिन वो क्या है गलत स्टेप है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
Four boys pickup thirty mangoes, चार बॉयज़ हैं जो तीस मैंगो को पिकअप करते हैं। In how many ways can divide them, कितने तरीके से हम उसको डिवाइड कर सकते हैं if all mangoes are identical, अगर सभी मैंगोज क्या हैं, एक समान हैं, ठीक है। तो चलिए हम आपको बता दें कि इसके जो तरीके होते हैं इस क्वेश्चन को बनाने के लिए, जब भी आपको बोला जाए, एकदम शॉर्टेस्ट तरीका आपको सिखाएंगे यहाँ पे हम, जब भी आपको बोला जाए कि, कि कुछ, कुछ समथिंग अमाउंट ऑफ नंबर्स को दे दिया जाए, आपको बोला जाए उसको डिवाइड करना है कुछ समथिंग अमाउंट ऑफ बच्चे में या फिर समथिंग अमाउंट में कुछ, मान लीजिए एन, एन दे दिया जाए, आपको उसको आर में क्या करना है, उसको डिवाइड करना है, तो आपको कैसे डिवाइड कीजिएगा, ठीक है, तो उसको कैसे डिवाइड कीजिएगा। तो चलिए हम यहाँ पे लिखते हैं, क्या लिखते हैं, किसी भी एन थिंग्स को, एन थिंग्स को, ठीक है, T H I N G S, N things को डिवाइड करते हैं, in divide, N things is divide among R things, ठीक है, आर, आर चीज़ों में डिवाइड करते हैं, ठीक है। इन थिंग्स को हम आर चीज़ों में अगर डिवाइड करते हैं तो कैसे डिवाइड करते हैं, इसको डिवाइड करने का तरीका होता है N plus R minus one C R minus one, ठीक है। तो चलिए हमारे क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, हमारे क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, हम अपने सॉल्यूशंस को अब यहाँ पे लिखेंगे। सॉल्यूशन को क्या लिखेंगे, देखिए थोड़ा सा मार्कर थोड़ा क्या करते हैं, थोड़ा चेंज कर लेते हैं हम। तो चलिए मार्कर चेंज करेंगे। तो चलिए हम क्या करने वाले हैं, अपने इस क्वेश्चन में आपको कहा जा रहा है थर्टी मैंगोज दिए हुए हैं। कितना मैंगोज दिए हुए हैं, थर्टी मैंगोज दिए हुए हैं। आपको कितने में डिवाइड करना है, divided in how many ways can they divided them, four boys में। कितने बॉयज में, फोर बॉयज में आपको डिवाइड करना है, ठीक है। तो आपका आंसर क्या होगा, कितना आपको ऐसा आइडेंटिकल, कितना आप ऐसा डिवाइड कीजिएगा बताइए, कैसे डिवाइड कीजिएगा। एन का वैल्यू कितना दे रहा है यहाँ, थर्टी दे रहा है, थर्टी में प्लस करेंगे आर, आर कितना दे रहा है आपको, फोर दे रहा है। चार चीज़ में डिवाइड करना है और उसमें से एक सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिर सी फोर माइनस वन कर देंगे, तो thirty plus four thirty four minus one thirty three C और फोर माइनस वन कितना होता है बताइए, थ्री होता है। क्या होता है, फोर माइनस वन थ्री होता है। थर्टी, थर्टी थ्री सी थ्री, कोई ऑप्शन है, ये ऑप्शन नहीं है, ये भी ऑप्शन नहीं है, तो ये ऑप्शन शायद हो सकता है। तो इसे क्या करने वाले हैं हम, अब इसे आपको क्या करके दिखाएंगे, आपको उस, उसको सॉल्व करके दिखाएंगे। Thirty three, thirty two, thirty one, ये क्या हो गया आपका थर्टी फैक्टोरियल, ठीक है, थर्टी फैक्टोरियल यहाँ पे लिखा हुआ है। नीचे क्या हो गया आपका thirty three minus three, thirty factorial into three factorial, thirty three से सॉरी थर्टी फैक्टोरियल से थर्टी फैक्टोरियल कट गया। और जब इसे आप सॉल्व कीजिएगा, जब इसे आप मल्टीप्लाई कीजिएगा आपको टोटली, तो मल्टीप्लाई करने के बाद आपको आ जाएगा फाइव फोर फाइव सिक्स करके देख लीजिएगा। अब आपको मल्टीप्लाई करके तो यहाँ पे हम नहीं दिखाएंगे ना, इतना तो आपको आता होगा करने, तो फाइव फोर फाइव सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आएगा कैसे बनाना है आपको। किसी भी एन थिंग्स को आर चीज़ में आपको अरेंज करना है, सॉरी आर चीज़ में आपको डिवाइड करना है, तो कैसे डिवाइड कीजिएगा, N plus R minus one C R minus one, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते हैं, और वो चीज़ क्या है, आइडेंटिकल होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, in how many three digit number Can be formed from the digit one two three four five six if the digits can be repeated. अगर डिजिट्स रिपीटेड हो सकते हैं तो आपको तीन डिजिट के नंबर्स को परफॉर्म करना है, फॉर्म करना है, ठीक है। तो चलिए परफॉर्म नहीं करना है आपको, फॉर्म करना है। तो चलिए ये आपके तीन डिजिट के नंबर हो गए। आपको इवन नंबर फॉर्म करना है, क्या करना है आपको three digit even number form करना है। तो इवन नंबर कब कहे जाते हैं, जब उस डिजिट के, जब किसी नंबर के लास्ट जो नंबर होंगे, जैसे मान लीजिए पाँच और छः हैं, तो ये जो लास्ट नंबर है यानी वंस डिजिट पे क्या होंगे आपके वंस प्लेस पे उसके ऐसे डिजिट होना चाहिए जो टू से डिविजिबल हो, यानी दो चार छः आठ इस टाइप से होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे भी हम यही करने वाले हैं, वैसे डिजिट को खोज लेंगे हम। कैसे खोज लेंगे, इसमें से खोज लेंगे, यानी इसी नंबर से आपको फॉर्म करना है। तो कौन से कौन से डिजिट है, दो है चार है छः, यानी क्या हो गए दो चार छः, यही तीनों भर सकते हैं। और आपको क्या कहा जाता है, रिपीटेशन क्या है, अलाउड है, यानी आप जितने चाहे एक ही डिजिट को जितने बार चाहे आप भर सकते हैं, ठीक है। तो इस जगह पे हम कितने तरीके से भर सकते हैं आप, एक दो तीन चार पाँच छः, छः तरीके से। मान लीजिए कुछ भी यहाँ पे भर दिए, लेकिन हम तो इसको हम बचे हुए कितने भी तरीके से तो भर सकते हैं ना। तो इवन नंबर में इस जगह पे, इस जगह पे कोई भी जगह कोई भी डिजिट को डाल सकते हैं। तो इसी डिजिट में से डालना है, तो ये कितने तरीके हैं, छः तरीके हैं, तो यहाँ पे छः तरीके से भर सकते हैं। यहाँ भी क्या है, किसी भी छः तरीके से भर सकते हैं। और ये जो आपका डिजिट है, ये जो बॉक्स है, इसको आप तीन तरीके से भर सकते हैं। कैसे तीन तरीके से भर सकते हैं, इसमें आप सिर्फ टू डाल सकते हैं, या तो फोर डाल सकते हैं, या तो सिक्स डाल सकते हैं, यही तीन तो डाल सकते हैं। ये कितना तरीका हो गया, तीन तरीका, क्या हो गया, तीन तरीका हो गया, ठीक है। चलिए हम क्या करने वाले हैं, अब हम क्या करने वाले हैं, अब इसको क्या करेंगे, इस टोटल को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आपका नंबर ऑफ वेज कितना निकल जाएगा, sorry number of three digit even number कितना हो जाएगा, six into six into three. बताइए कितना हो जाएगा, six into six into three. ये तो सबका मल्टीप्लाई करना जाता है, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स इंटू क्या हो जाएगा आपका, थर्टी सिक्स इंटू थ्री हो जाएगा। तो थर्टी सिक्स इंटू थ्री कितना होता है, आप बताइए कितना होता है, वन जीरो एट होता है, ठीक है, वन जीरो एट होता है। तो चलिए ये वीडियो, ये वीडियो आपका permutation combination पर रहा। ये सभी क्वेश्चंस आपके आए हुए हैं, तो इसको पूरा ध्यानपूर्वक देखिएगा। आपके एग्जाम में जो क्वेश्चंस आते हैं उसके थोड़ा डाटा आपके आगे पीछे होते हैं, एग्जैक्ट क्वेश्चंस पता नहीं होने के कारण क्या होता है, डाटा आगे पीछे हो सकता है, लेकिन आपके जो क्वेश्चन के कंसेप्ट है सेम यही कंसेप्ट से क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो चलिए ये वीडियो था आपके permutation combination पे। बैक टू बैक आपके और भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को हम करवा देंगे, तो आपको बेफिक्र रहना है। आपको अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए ताकि हम और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो ला सकें। तो अच्छा दोस्तों, फिर मिलेंगे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।